चलिए नमस्कार, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का सत्यादि शर्मा परिवार के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। जल्द से जल्द ज्वाइन हो जाइए और लिंक को शेयर कर दीजिए। सभी का स्वागत है। ठीक है, भारती, शिवानी, रिवेल, परमीला, गीतू दुबे, रवि मौर्य, राधे चौहान, राम बाबू, शिवानी मिश्रा, मंजू गुप्ता, गीतू दुबे, प्रीति कुशवाहा, कुशल राजपूत, बलिराम अहिरवार, वंदना, रवि मौर्य, परमीला। चलिए सभी का स्वागत है, सब ज्वाइन हो चुके हैं, क्लास को शुरू करते हैं, है ना। देखो हमने कल क्या पढ़ लिया था, कल हमने पढ़ लिया था आपका थैलोफाइटा, है ना। थैलोफाइटा मतलब कि हमने एल्गी के बारे में पढ़ा था। अभी यहाँ पे देखो आपकी VYAPAM की एक बैच शुरू हुई है 21 फरवरी से, जो शुरू होने वाली है। 7 से 12 इसका समय रहेगा। एक स्पेशल ऑफलाइन बैच है आपकी, जिसमें आपको फिजिकल ट्रेनिंग भी फ्री दी जाएगी अगर किसी को फिजिकल करना है और साथ में लाइब्रेरी बैठ के पढ़ना है, ठीक है, तो आप लाइब्रेरी में बैठ के पढ़ सकते हो, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं किसकी, पादप जगत में। तो हमने कल क्या देखा था, हमने ये देखा था, इस चीज को समझना कि पादप जगत जो है उसको हमने दो भाग में बांटा था। एक हमने देखा था क्रिप्टोगैम्स, क्रिप्टोगैम्स, ठीक है, क्रिप्टोगैम्स ऐसे जिनमें क्या नहीं होते, जिनके अंदर बीज नहीं होते हैं, ठीक है। और इसके अंतर्गत क्या आएगा आपका, थैलोफाइटा, थैलोफाइटा, ठीक है, मतलब कि क्या आ जाएंगे, शैवाल। थैलोफाइटा में क्या आते हैं, शैवाल, एल्गी, ठीक है। फिर आ जाएगा सेकंड नंबर पे ब्रायोफाइटा, ठीक है, ब्रायोफाइटा। और थर्ड नंबर पे क्या आ जाएगा, Pteridophyta, Pteridophyta, ठीक है, क्या आ जाएगा, टेरिडोफाइटा। उसके बाद आ जाएगा आपका फेनेरोगैम्स, फेनेरोगैम्स, फेनेरोगैम्स। ये फेनेरोगैम्स वो होते हैं जिनके अंदर क्या पाए जाते हैं, बीज पाए जाते हैं। जैसे कि एक हो जाएगा आपका अनावृत बीजी, अनावृत बीजी, इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं जिम्नो, जिम्नोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म। और एक हो जाएगा आपका आवृत बीजी, आवृत बीजी, ठीक है, आवृत बीजी, ठीक है। तो ये हमने कल देखा था, यहां तक हमने देखा था। हाँ रिवेल भैया नाम लेने का क्या है, बोला तो मैंने।
हाँ चलो, तो यहाँ पर आप देखो हमने कल क्या पढ़ लिया, हमने कल पढ़ लिया है आपका थेलोफाइटा। थेलोफाइटा हमने पढ़ लिया कल, शैवाल के बारे में हम इसे डिस्कस कर चुके हैं बहुत अच्छे से, मैंने इसके टाइप वगैरह सब बताए थे। शैवाल के अंदर ना तो बीज होता है, ना तो शैवाल में क्या बनता है, भ्रूण का निर्माण होता है, ठीक है, ना तो इनमें भ्रूण होता है एम्ब्रियो, ना इनमें बीज होता है, ठीक है। शैवाल जो है वो कैसा रिप्रोडक्शन करते हैं आपका, लैंगिक अलैंगिक दोनों करते हैं, लेकिन लैंगिक क्लेमाइडोमोनास में होता है। बहुत अच्छे से कल मैंने समझाया था, ये हमने कवर कर लिया है। आज हम इन दोनों को पढ़ने वाले हैं, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। हाँ ठीक है, चलो आज हम पढ़ेंगे किसके बारे में, ब्रायोफाइटा के बारे में, ठीक है। देखो ब्रायोफाइटा क्या होता है, पादप जगत में हम पढ़ेंगे ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइटा, ठीक है। ब्रायोफाइटा ऐसे पौधे होते हैं, ऐसे प्लांट, ऐसे प्लांट जिनमें जड़, तना, पत्ती नहीं होते, है ना। जड़, तना, पत्ती नहीं होते वास्तविक रूप से, लेकिन जो जड़ होती है, आप बोलोगे जड़ें तो होती, वो जड़ें नहीं होती, वो जड़ के समान संरचना होती है जिसे हम क्या बोलते हैं, राइजोइड्स, राइजोइड्स, ठीक है। क्या होता है, राइजोइड्स, मतलब कि जड़ के समान संरचना होती है, उसे हम क्या बोलते हैं, राइजोइड्स कहते हैं। तो ब्रायोफाइटा ऐसे आपके पादप हैं जो क्या है आपके, जो जमीन पर धीरे धीरे पानी से निकलकर जमीन पर आए और इनमें जड़, तना, पत्ती ये सब नहीं होती है, ठीक है। हाँ, इनका अध्ययन क्या कहलाता है, इनका जो अध्ययन है, इनका अध्ययन, इनका अध्ययन क्या कहलाता है, ब्रायोलॉजी कहलाता है। ब्रायोफाइटा का अध्ययन ब्रायोलॉजी कहलाता है, ठीक है। इनके बारे में मुख्य बात सुनिएगा, इनके बारे में मुख्य बात यह है कि ये जो ब्रायोफाइटा होते हैं ये प्रथम, प्रथम स्थलीय, स्थलीय पादप होते हैं। यह प्रथम स्थलीय पादप है, ठीक है, लेकिन क्या ये सक्सेस हो पाए? नहीं हो पाए, है ना। ये प्रथम स्थलीय पादप तो है लेकिन ये सक्सेस नहीं हो पाए, ये पूरी तरीके से जमीन पर नहीं रह पाए, है ना। हम इनको प्रथम स्थलीय पादप तो बोलेंगे लेकिन ये वास्तविक स्थलीय पादप नहीं थे। क्यों नहीं थे, हम आगे इसके बारे में डिस्कस करेंगे। क्यों नहीं थे, क्योंकि, क्योंकि इन्हें, क्योंकि इन्हें जनन के लिए, क्योंकि इन्हें जनन के लिए जल पर जल पर निर्भर रहना होता है, क्योंकि इनको जनन के लिए जल पर क्या होता है, निर्भर रहना होता है। इसी कारण से हम इन्हें पूरी तरीके से स्थलीय पादप की कैटेगरी में नहीं रखते हैं। दूसरी बात, ये क्या होते हैं, इन्हें इन्हें पादप जगत का, इन्हें पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। ठीक है, एम्फीबियन पादप जगत के क्या है, ये उभयचर है। ठीक है, हाँ, तो ध्यान रखना ये क्या है, पादप जगत के उभयचर हैं। क्यों? क्योंकि जनन के लिए पानी पर निर्भर रहते हैं, इसीलिए ये स्थलीय पादप तो है, लेकिन ये वास्तविक वास्तविक स्थलीय पादप या वास्तविक स्थलीय पादप नहीं हो पाए हैं। ठीक है, वास्तविक स्थलीय पादप नहीं हो पाए हैं। क्लियर? नेक्स्ट हम बात करते हैं, चलो इसका तो स्क्रीनशॉट लेने थे, फिर आगे बात करते हैं। देखो नेक्स्ट हम बात करते हैं जनन किस प्रकार होता है, है ना, इनके अंदर जनन किस प्रकार होता है। अच्छा, उससे पहले ये देख लो, MPPSC प्री के लिए आपका special online offline test series शुरू की गई है। ये कब से शुरू हुई है? अठारह तारीख से शुरू हुई है। ठीक है, न्यू स्टूडेंट की फीस हजार है, ओल्ड की फाइव हंड्रेड है। आप इसे satyadhi sharma classes के ऐप पर जाकर भी विजिट कर सकते हैं, है ना, आप वहां भी इसको देख सकते हैं। चलिए आप देखिए पादप जगत की यदि हम बात करें, मतलब कि हमारे ब्रायोफाइटा की, तो आप देखोगे जनन, बात निकली है जनन की, तो आप इस चीज को समझो। देखो हमारे अंदर जैसे कि ये कौन है, महिला, ये कौन है, फीमेल। ठीक है, फीमेल में क्या पाया जाता है, अंडाणु। ठीक है, क्या पाया जाता है, अंडाणु। इस अंडाणु को हम क्या बोलते हैं, युग्मक, युग्मक बोलते हैं। ठीक है, और एक है क्या, लड़का, लड़का। ठीक है, ये क्या है, ये है मेल। ठीक है, ये जो मेल है इसके अंदर पाया जाएगा शुक्राणु, शुक्राणु। ठीक है, और इसको भी हम क्या बोलेंगे, इसे हम बोलेंगे युग्मक। क्या बोलेंगे हम इसे, युग्मक बोलेंगे। तो ध्यान रखना कि जो युग्मक होते हैं, जैसे कि अंडाणु और शुक्राणु, इनमें जो गुणसूत्रों की संख्या होती है कैसी होती है, एक गुणित होती है। मतलब कि ये जो होते हैं अंडाणु और शुक्राणु, ये कैसी कोशिका है आपकी, एक गुणित कोशिका। कैसी कोशिका है ये, एक गुणित कोशिका हो जाती है।
ठीक है, तो जो आपके युग्मक है वो कैसी है, हाँ जो युग्मक है वो कैसे है, युग्मक हमेशा एक गुणित होते हैं, इनमें तेईस गुणसूत्र होते हैं। ध्यान से सुन लो, जनन कोई नहीं पढ़ाएगा, ठीक है। आप, आपको ऐसी चीज बता रही हूँ जो जनरली आपके सिलेबस में पढ़ाने में भी कोई सोचेगा कि मत पढ़ाओ, रहने दो, समझो इस चीज को, है ना, थोड़ा सा ध्यान से समझने का प्रयास करो। आप तो ये समझो कि जो युग्मक होते हैं, जो गैमेट होते हैं, उनके अंदर कभी भी आपके जोड़े में गुणसूत्र नहीं पाए जाते। तो जनन जो होता है पादपों में, वो उनके लिए भी या तो वो क्या करते हैं, या तो उनके अंदर युग्मक होते हैं, है ना, जिनके अंदर क्या होता है, गुणसूत्रों का नंबर क्या होता है, एन, मतलब आधा। या तो वो किसके द्वारा करेंगे, या तो वो करेंगे बीजाणु के द्वारा, लेकिन बीजाणु के अंदर गुणसूत्रों की संख्या क्या होती है, दुगनी होती है, ये मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। अब इस चीज को देखो, पहले तो मैं इसको हटा देती हूँ, तुम लोग हंसे जा रहे हो, सुन नहीं रहे इधर। अब देखो, मैंने कहा कि जनन के लिए क्या है, दो प्रकार से इनमें जनन होता है, ठीक है, मतलब कि इनमें युग्मक भी होते हैं और इनमें क्या है, बीजाणु भी बनेंगे। युग्मक के अंदर गुणसूत्र एन है और बीजाणु के अंदर डबल गुणसूत्र होते हैं, मतलब कि जो भी इनके अंदर आपका, जो ये होंगी कोशिकाएं कैसी होंगी आपकी, तो आप कहोगे एक एक गुणित है और एक क्या है आपकी द्विगुणित है, ठीक है, हाँ एक गुणित है और क्या है, द्विगुणित है, ठीक है। चलिए अब देखो इनका जनन कैसे होता है। इनका जनन कुछ ऐसे होगा, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, जनन में, जनन में क्या हो जाएगा इनका, इनका जो जनन है, जनन में अगर युग्मक की सहायता से होगा तो युग्मक में गुणसूत्र एन है, और अगर बीजाणु की सहायता से होगा तो क्या हो जाएगा, टू एन, ठीक है। अब मान लो ये क्या है, ये है आपका पानी, ठीक है, और ये क्या है, जमीन, है ना, पानी और ये क्या है, जमीन है, ये भी यहां से यहां तक जमीन है, ठीक है। ये क्या है, मृदा, और ये भी क्या है, मृदा। अब यहाँ पर ये देखो कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कोई प्लांट उग रहा है ये, और ये जो आपके ब्रायोफाइटा होते हैं, ब्रायोफाइटा के अंदर आपको नर अंग भी मिलेगा, नर अंग भी मिलेगा और मादा अंग भी मिलेगा, ठीक है। मादा अंग को हम क्या बोलते हैं, तो ध्यान रखना, मादा अंग जो बनाता है वो बनाता है अंडा, ठीक है, और नर अंग जो बनाता है वो क्या बनाता है, पुमाणु, ठीक है, पुंधानी बोलते हैं जिसे आप पुंधानी बोल सकते हो, ठीक है, तो नर अंग क्या होता है? पुंधानी होता है। और मादा का जो अंग होता है वो भी इसके अंदर पाए जाते हैं। नर मादा दोनों जनन अंग होते हैं, स्त्रीधानी पुंधानी, है ना। और पुंधानी क्या बनाती है? पुमाणु बनाती है। पुंधानी क्या बनाती है? पुमाणु बनाती है। और स्त्रीधानी क्या बनाती है यहाँ पे? मादा अंग कौन सा है? स्त्रीधानी। स्त्रीधानी क्या बनाएगी यहाँ पे? तो अंडा बनाएगी। और पुंधानी क्या बनाएगी? पुमाणु बनाएगी। क्या बनाएगी? पुमाणु बनाएगी। ठीक है, अब मैंने कहा अंडे में कितने गुणसूत्र होते हैं? तो भैया अंडे के अंदर एन होंगे, जितने भी गुणसूत्र हैं आधे होंगे, और पुमाणु में भी क्या होगा? कोई एन गुणसूत्र होगा। ठीक है, अब ये क्या करेगा? ये अपने अंड और पुमाणु कहाँ चले जाएंगे? इसके अंडे और पुमाणु पानी में। तो ये पुमाणु प्लस अंडा, पुमाणु प्लस अंड दोनों मिलकर एक स्ट्रक्चर बनाएंगे टू एन, जिसे हम क्या कहेंगे? जिसे हम कहेंगे यहाँ पर जाइगोट। ठीक है, इनमें क्या बन गया? इनमें बन गया जाइगोट। ये देखो टू एन बन गया, जाइगोट बन गया। और टू एन क्या होता है? तो टू एन किसे कहोगे? टू एन कहोगे आप बीजाणु को। तो लो इसने क्या बना लिया? बीजाणु बना लिया। अब ये बीजाणु जो है, ये बीजाणु यहां से बाहर निकलकर कहाँ आएगा? यहाँ पे जमीन में आएगा और धीरे धीरे क्या बनाएगा? एक पूरा पौधा। ठीक है, इस प्रकार से एक पौधा बनाएगा जिसमें गुणसूत्रों की संख्या क्या होगी? डबल होगी, क्योंकि ये किससे बने हैं? ये बीजाणु से बने हैं। किससे बने हैं? ये बीजाणु से बने हैं। ठीक है, बीजाणु से बने हैं। इस बीजाणु ने क्या किया? इस बीजाणु ने क्या किया? इस बीजाणु ने किया समसूत्री विभाजन और बहुत सारी अपने जैसी सेल बना ली। और वो सेल क्या बनी? वो सेल सारी यहाँ पर आई ऊपर, और उन्होंने क्या कर लिया? एक शरीर बना लिया बीजाणुओं का ही, जिसमें गुणसूत्रों की संख्या क्या है? डबल। ठीक है, यही पास में एक और आपका ब्रायोफाइटा है जो कि पूरा क्या है? मैच्योर है, परिपक्व है। तब ये बीजाणु जो है वो बीजाणु कहाँ जाके लग जाएगा? ये जो आपको बीजाणु लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसी को हम क्या कहते हैं? इसी को हम कहते हैं भ्रूण। और यही भ्रूण फिर जाकर आगे जाकर किससे चिपक जाएगा? ऐसे किससे चिपक जाएगा? तो ब्रायोफाइटा से चिपक जाएगा। इसके अंदर टू एन कोशिका है, इसके अंदर ये परिपक्व है। बाद में यही जो आपका बीजाणु है जो किससे चिपक चुका है? ब्रायोफाइटा से चिपक चुका है। ये एक प्रकार से परजीवी का कार्य करेगा, परजीवी का कार्य करेगा। और ये क्या होता है कि ये जो आपके बीजाणु होते हैं ये फिर करेंगे अर्धसूत्री विभाजन, अर्धसूत्री विभाजन। और अर्धसूत्री विभाजन से क्या होगा, ये बीजाणु अपनी कोशिका को तोड़ तोड़ कर इस जमीन पे डाल देंगे और इस जमीन के ऊपर वापस से एक नया पौधा बन जाएगा जिसे हम ब्रायोफाइटा कहेंगे। ठीक है, हाँ अब बताएंगे, सब्र तो कर लो दादा, सब्र तो कर लो, दो मिनट। तो एक प्रकार से ब्रायोफाइटा क्या होते हैं, उभयलिंगी होते हैं। अब मैंने आपको क्या बोला, एक बार इस चीज को समझना। मैंने आपको ये कहा ब्रायोफाइटा में दो चीज बनती है, इस चीज को मैं फिर समझाती हूँ एक बार। ये चीज समझ लेना, सारे ब्रायोफाइटा इसी आधार पे अलग अलग है। ठीक है, देखो मैंने आपसे ये कहा कि ये क्या था, ये है कोई आपका ब्रायोफाइटा, ठीक है, इसने बनाया अंडा और इसने बनाया पुमाणु, ये दोनों जुड़ गए और एक सेल बना ली टू एन वाली। ठीक है, फिर इसने क्या करा, अपने जैसी बहुत सारी सेल बनाई और ये सेल आगे जाके क्या हो जाएंगी, ऐसे चिपक जाएंगी और इसी को हम कहते हैं भ्रूण। तो देखो इसमें भ्रूण बन गया है ना, और इनको मिलने के लिए किसकी आवश्यकता पड़ी, जल में मिलते हैं। कहाँ मिलते हैं, जल में। ठीक है, अब यही जो स्ट्रक्चर है यहाँ पर आगे जाके पहले से ही कोई एक आपका ब्रायोफाइटा होगा, तो ये जो स्ट्रक्चर है ये ब्रायोफाइटा से जाके जुड़ जाएगा, परजीवी की तरह इससे क्या करेगा, इससे खाना पानी लेगा। खाना पानी क्यों खाना पानी लेगा, क्योंकि ये वाला जो स्ट्रक्चर है बीजाणु वाला स्ट्रक्चर, वो प्रकाश संश्लेषण नहीं कर सकता है ना, ये प्रकाश संश्लेषण नहीं कर सकता। ठीक है, अरे भैया ये स्पोर है, ये गैमेट है, इंग्लिश में यही है स्पोर और गैमेट। ठीक है, अब क्या होगा, अब जैसे जैसे ये इसने खाना पानी लिया तो अब ये वाली सेल अपने आप को फिर तोड़ेंगी बहुत सारी एन एन वाली सेल में, और ये एन एन वाली सेल कहाँ जाएंगी, मृदा के ऊपर जब जाएंगी तो क्या बनाएंगी, एक नया ब्रायोफाइटा बनाएंगी। ये पूरी क्या होती है, ठीक है, ये पूरी जो स्ट्रक्चर है क्या है इनका जनन। तो आप देखो इनके पूरे जीवन काल में आपको इनके दो रूप देखने को मिले, एक बीजाणु मतलब स्पोर की तरह, इनका शरीर में स्पोर भी थे और इनके शरीर में गैमेट भी हैं। ठीक है, तो दो प्रकार के आपको क्या देखने को मिले जीवन के अंदर, इनमें एकांतरण देखने को मिले। साथ ही ये उभयलिंगी है क्योंकि इसमें नर और मादा दोनों के जनन अंग है। ठीक है, हाँ, नर और मादा दोनों के जनन अंग है। फिर ऐसे क्वेश्चन आएंगे ना तो फिर सर खुजा लोगे कि अरे क्या पूछ लिया हमने, तो कुछ पढ़ा ही नहीं था इसके बारे में। ठीक है, तो ये तो हो गया इनका जनन, मतलब ब्रायोफाइटा क्या होते हैं, उभयलिंगी होते हैं। ठीक है, ब्रायोफाइटा ब्रायोफाइटा क्या होते हैं? उभयलिंगी होते हैं, उभयलिंगी होते हैं, ठीक है। कैसे? तो नर, नर वाला भाग जो है, नर वाला भाग वो कहलाएगा आपका पुंधानी, ठीक है, और मादा वाला जो भाग है वो क्या कहलाएगा? स्त्रीधानी, स्त्रीधानी, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट, ब्रायोफाइटा के प्रकार। ब्रायोफाइटा के प्रकार क्या है? तो ब्रायोफाइटा के देखो प्रकार में पहला जो वर्ग है वो वर्ग क्या कहलाएगा आपका? लीवर, लीवर वर्ट, लीवर वर्ट, ठीक है। ब्रायोफाइटा में क्या हो जाएगा? हाँ, ये जो आपका लीवर वर्ट है ये क्या है? एक प्रकार का ब्रायोफाइटा है, ठीक है। लीवर वर्ट क्या है? एक प्रकार का आपका ब्रायोफाइटा है, ठीक है। तो अब आप देखोगे ब्रायोफाइटा जो हम बोलते हैं लीवर वर्ट, इसे हम एक नाम और देते हैं जिसका नाम क्या है? हिपेटिकोसीडा, हिपेटिकोपसीडा, ठीक है। तो ध्यान रखना इसका एक नाम और है, इसे हम बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं हिपेटिकोपसीडा। क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसका जो शरीर है, इसका शरीर लीवर के समान है, लीवर के समान होता है, ठीक है। इसका शरीर क्या होता है? लीवर वर्ट का लीवर के समान होता है। इसी कारण से हम इसे क्या बोलते हैं? इसे हमने लीवर वर्ट का नाम दिया, ठीक है। हाँ, लीवर वर्ट का नाम दिया। उसके अलावा ध्यान रखना कि जो लीवर वर्ट होते हैं, लीवर वर्ट जो होते हैं, इनके अंदर, इनके अंदर क्या होता है? इनके अंदर जनन जो है वो क्या होगा? अलैंगिक, अलैंगिक, अलैंगिक जनन जो होगा वो प्रतिकूल स्थिति में होगा। अलैंगिक जनन क्या होगा? प्रतिकूल स्थिति में होगा। कैसे? जैसे मान लो इनका ये शरीर है तो इनमें क्या बन जाएंगे? बहुत सारे इनके अंदर बन जाएंगे जेमा। क्या बन जाएंगे? जेमा, ऐसी जेमा बन जाएंगे, इस प्रकार के स्ट्रक्चर बन जाएंगे। और यही जेमा क्या करेंगे? यही जेमा, प्रत्येक जेमा क्या करेगा? एक नया लीवर वर्ट बना देगा। कहने का मतलब यह है लीवर वर्ट जो होता है, लीवर वर्ग, अ, वर्ट जो है एक वर्ग है, किसका? ब्रायोफाइटा का। इसकी खास बात यह है ये अलैंगिक जनन करता है, जैसे कि जेमा बनते हैं इसके अंदर, फिर उससे पूरा पादप बनेगा। इनकी स्ट्रक्चर लीवर के समान होती है। ये लैंगिक जनन भी करते हैं, दोनों करते हैं। अनुकूल स्थिति में क्या होता है? अनुकूल स्थिति में आपका करते हैं ये, अ, लैंगिक जनन, और प्रतिकूल स्थिति में क्या करेंगे? अलैंगिक जनन। लेकिन अलैंगिक जनन के लिए क्या चाहिए इनको? जेमा लाइक स्ट्रक्चर चाहिए होता है।
ठीक है, हाँ, जिसे जेमा कप भी बोलते हैं, ये जेमा कप है, जेमा क्या है इसमें स्ट्रक्चर हो जाएगा, ठीक है। लीवर वर्ट का एग्जाम्पल यदि मैं आपको दूं, लीवर वर्ट का एग्जाम्पल, तो आपने एक नाम सुना होगा मार्केंशिया। मार्केंशिया, मार्केंशिया क्या है, एक लीवर वर्ट है, लीवर वर्ट ब्रायोफाइटा है। ब्रायोफाइटा का एक वर्ग है लीवर वर्ट। मार्केंशिया, रिक्शिया, पोरेला, ये सब उसी में आते हैं ना। रिक्शिया भी नाम सुना होगा आपने, रिक्शिया भी एक प्रकार का लीवर वर्ट है, रिक्शिया और पोरेला, पोरेला, ठीक है। तो ये क्या हो गए आपके लीवर वर्ट के एग्जाम्पल हो गए, ठीक है। चलिए, ये हो गए आपके लीवर वर्ट के एग्जाम्पल। दूसरा वर्ग क्या आता है आपका, दूसरा वर्ग है आपका मोस, ठीक है। क्या हो जाएगा, मोस। चलिए, दूसरा क्या है आपका, मोस। दूसरा क्या है, ध्यान रखना, ब्रायोफाइटा। ब्रायोफाइटा में क्या आ जाएगा, पहला हो गया आपका लीवरवर्ट, दूसरा हो गया आपका मोस, और तीसरा हो जाएगा आपका हॉर्नवर्ट। एक बार मैं बता दूं, एनसीईआरटी ने हटा दिया, किसे हटा दिया, हॉर्नवर्ट को हटा दिया। आपको इसकी डिटेलिंग पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब आप ये देखो, लीवरवर्ट के बारे में हमने पढ़ लिया, लीवरवर्ट हो गया। अब बात करते हैं मोस के बारे में। देखो, मोस की खास बात यह है, मैंने आपको थोड़ी देर पहले क्या बताया था, मैंने आपको ये बताया था कि कोई ब्रायोफाइटा बना हुआ है अच्छा खासा, जब ये जनन करता है, ये मान लो ब्रायोफाइटा है, इसको करना है जनन, तो ये क्या बनाएगा, इससे बनेंगे एक स्ट्रक्चर बनेगा बीजाणु जैसा स्ट्रक्चर, कुछ इस प्रकार का, है ना। ये जो बीजाणु जैसा स्ट्रक्चर है, क्या ये स्ट्रक्चर किसी प्रकार से प्रकाश संश्लेषण कर सकता है क्या? तो आप बोलोगे नहीं कर सकता। तभी तो किस पर डिपेंड है, तभी तो इस पर डिपेंड हो जाएगा, दूसरे वाले पे जाके दूसरे पे चिपक जाएगा। लेकिन जो मोस होते हैं उसके अंदर जो बीजाणु बनते हैं प्रजनन के समय, वो प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं, इसीलिए इनके बीजाणु क्या कहलाते हैं, अर्ध परजीवी कहलाते हैं, अर्ध परजीवी, ठीक है। तो ये एक प्रकार से क्या है, अर्ध परजीवी जैसा रूप करते हैं, क्योंकि ये क्या कर सकते हैं, ये प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं, ठीक है। तो ये खास बात किसकी है, मोन्स की खास बात है कि क्या कर सकते हैं, आपका प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं, ठीक है।
हाँ, और एक बात और ध्यान रखना, इनमें खास बात ये भी है, इनमें खास बात क्या है कि इनके जो बीजाणु हैं वो इस प्रकार से एक स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसे हम क्या बोलते हैं, प्रोटोनिमा, प्रोटोनिमा। और ये कलिका, ये जो कलिका है, ये कलिका आगे जाके पूरा पूरा क्या बनाएँगी, पौधा बनाती हैं, पौधा बनाती हैं, पूरा पौधा बनाती हैं, ठीक है। इसीलिए इनमें जनन भी कैसा है, अप्रत्यक्ष जनन है, ठीक है। हाँ देखो, आप लोग बोलते तो हो भैया ऐसा लेवल पढ़ाओ मैडम, ऐसा लेवल पढ़ाओ कि जो हमने पढ़ा ही नहीं हो, या अच्छा लेवल पढ़ाओ, और जिस दिन अच्छा लेवल पढ़ाते हैं उस दिन कोई पढ़ता नहीं है, ठीक है। आपको चाहिए एक ही वो चीज जो आपको याद है पहले से। आप चाहते हो कि बस एक बार रिवीजन हो जाए हमारा, हमें नया कुछ नहीं जानना। आप सिर्फ अभी तक यही पढ़ते हो ना, ब्रायोफाइटा में मूल नहीं पाई जाती, तना नहीं पाया जाता, पत्ती नहीं पाई जाती, ठीक है, राइजोइड्स होते हैं और उसके एग्जाम्पल लीवरवर्ट, मॉस और हॉर्नवर्ट। लेकिन मैं आपको इनके जनन के बारे में कुछ स्पेशल बात बता रही हूँ, वो आपको पढ़ना नहीं है, ठीक है। अभी आपसे पूछा जाएगा बताओ तीनों वर्ग में ब्रायोफाइटा का कौन सा वर्ग है जिसके अंदर बीजाणु जो है, बीजाणु वाला जो शरीर है वो प्रकाश संश्लेषण करता है या अर्ध परजीवी होता है। तो समझ ही नहीं आएगा कि भैया क्या परजीवी का पूछ लिया इन्होंने, क्या पूछ लिया परजीवी के बारे में। मैं कब से बता रही हूँ कि परजीवी मतलब क्या है यहाँ पर, ठीक है। तो ये क्या है, ये परजीवी है आपके, और इनमें जनन कैसा होता है, इनके जो बीजाणु होते हैं वो क्या बनाते हैं, प्रोटोनीमा बनाते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, स्फेगनम। क्या हो जाएगा, स्फेगनम, ठीक है। तो यहाँ मोन्स का एग्जाम्पल आप लिख सकते हो स्फेगनम। स्फेगनम जो होता है, स्फेगनम को हम किसमें इस्तेमाल करते हैं, पीट कोयले में। इसका इस्तेमाल पीट कोयले में भी किया जाता है। स्फेगनम को हम ईंधन के रूप में भी प्रयुक्त करते हैं। तो आपसे पूछा जाएगा, ठीक है, आपसे पूछा जाएगा मोन्स जो है उसका एग्जाम्पल स्फेगनम है, लेकिन लीवरवर्ट का एग्जाम्पल मार्केंशिया, रिक्सिया और आपका कौन सा है, पोलेरा है, ठीक है। हाँ ठीक है, तो ध्यान रखना ये जो हॉर्नवर्ट है ये एनसीईआरटी में अभी तो नहीं है, लेकिन जो आप ये देख रहे हो ये सब क्या है आपका, ये सभी जो आप देख रहे हो ये आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हमारी जो एग्जाम होती है वो एनसीईआरटी से ही होती है, तो आपको इतना लोड नहीं लेना। एनसीईआरटी आएगी, एनसीईआरटी से बहुत सारे चैप्टर रिमूव किए गए हैं, है ना। हाँ, तो ध्यान रखना मोन्स जो है उसमें प्रोटोनीमा बनती है और प्रोटोनीमा से फिर क्या होता है, जनन होता है, ठीक है। चलो ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं आगे। अब हम बात करते हैं किसकी, टेरिडोफाइटा की। ठीक है, टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा, ठीक है, टेरिडोफाइटा का अध्ययन क्या कहलाता है? इसका अध्ययन कहलाता है टेरिडोलॉजी। टेरिडोलॉजी, टेरोफाइटा का जो अध्ययन है वो क्या कहलाता है? टेरिडोलॉजी। ठीक है, हाँ, ज्यादा पानी सोखता है, सही कहा। टेरिडा जो है उसमें जल धारण की क्षमता ज्यादा है, बहुत ज्यादा पानी सोख लेता है वो, है ना। उसके बाद देखो ये क्या है, प्रथम, प्रथम स्थलीय पादप, लेकिन कैसे है ये? ये वास्तविक है। कैसे है ये? वास्तविक है। दूसरी बात है इनका, इनका तना, इनका तना चमकीला होता है। इनका तना क्या होता है? चमकीला होता है। और इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें कहा जाता है सरीसृप। ठीक है, क्या कहा जाता है? सरीसृप कहा जाता है पादप जगत का। ठीक है, तो पादप जगत का सरीसृप किसे कहते हैं हम? तो हम कहते हैं टेरिडोफाइटा को कहते हैं। ठीक है, उसके अलावा एक क्वेश्चन आता है, ऐसे कौन से प्लांट है, ठीक है, ऐसे कौन से प्लांट हैं जिनके अंदर, जैसे टेरिडोफाइटा है तो इनके अंदर सबसे पहले क्या आए थे? संवहन ऊतक आए थे। इनके अंदर क्या आए थे? सबसे पहले संवहन ऊतक आए थे। संवहन ऊतक जैसे कि आपका जाइलम, जाइलम और क्या हो जाएगा? फ्लोएम। सभी को पता है कि जो जाइलम होता है वो क्या करता है? पानी को संवहन करता है, और फ्लोएम जो होता है वो भोजन को संवहन करता है। ठीक है, मैं आगे आपको ये बताऊंगी कि जाइलम जब हम पढ़ेंगे ऊतक, तब हम पढ़ेंगे कि ये किन किन चीजों से मिलके बना है, डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, जो जाइलम है ये चार सेल से मिलकर बना है। ठीक है, जाइलम जो है वो चार सेल से मिलकर बना है। ठीक है, और जो फ्लोएम है वो भी बहुत सारी सेलों से मिलकर बना है। अगर आपको थोड़ा सा याद हो तो मैंने एक बार एमसीक्यू लगवाया था जिसमें मैंने आपको बोला था कि कंपेनियन सेल जो होती है सहकोशिका, वो फ्लोएम में पाई जाती है। ठीक है, तो ये वाले जो पादप है इनके अंदर जो संवहन ऊतक है तो उसके जाइलम में वाहिकाएं और फ्लोएम की सह जो कोशिकाएं हैं उनमें क्या होती है? अनुपस्थित होती है। देखो कितना प्यारा पॉइंट आपने सुनने को मिला आपको कि यहाँ पे जो जाइलम होता है उसमें चार सेल होती है, लेकिन, लेकिन इसमें वाहिका क्या होती है?
अनुपस्थित होती है। किसमें? जाइलम में। और फ्लोएम में क्या एब्सेंट होता है? तो सहकोशिका, कंपेनियन सेल, सहकोशिका नहीं पाई जाती। तो अब सुनो थोड़ा सा कान खोल के कि ये पहले ऐसे स्थलीय पादप हैं जो पूरी तरीके से सक्सेस तो हुए और इनमें संवहन ऊतक भी है, जाइलम फ्लोएम, लेकिन इनके जाइलम में वाहिकाओं की कमी है और इसके फ्लोएम में सहकोशिकाओं की कमी है। ठीक है, तो जाइलम में वाहिकाएं नहीं पाई जाती इस वाले प्लांट में, और ये जो फ्लोएम है उसमें सहकोशिका नहीं पाई जाती है। ये वाली जो आपकी कोशिकाएं हैं दोनों, ये उच्च श्रेणी के पादपों में पाई जाती हैं। आवृत बीजी अनावृत बीजी आप सुनते हो, ठीक है, उनके अंदर उच्च श्रेणी के पादपों में ये पाई जाती है। ठीक है, हाँ, तो ये वाली कोशिकाएं क्या होती है? एब्सेंट होती हैं। ध्यान रखना है, फ्लोएम में ये वाली नहीं मिलेगी और जाइलम में वाहिकाएं एब्सेंट है। ठीक है, तो ये दो पॉइंट मैंने आपको मुख्य मुख्य रूप से बताए हैं, इसका ध्यान रखना है ना। हाँ, उसके अलावा अगर हम बात करें इनके जनन तंत्रों की, अगर हम बात करें इनके जनन तंत्रों की, तो आप ये देखोगे कि जो जनन तंत्र है दीर्घपर्ण, दीर्घपर्ण मतलब तने से बड़ी, तने से बड़ी क्या होती है? पत्ती। और इसी पत्ती के ऊपर पाए जाते हैं क्या? बीजाणु। क्या पाए जाते हैं? बीजाणु। तो इसके शरीर में युग्मक की जगह क्या होता है? इसकी शरीर में युग्मक की जगह क्या होते हैं? इसके शरीर में डायरेक्ट बीजाणु होते हैं। ठीक है, इसके शरीर में क्या होते हैं? डायरेक्ट बीजाणु होते हैं, है ना। हाँ, यह भी ध्यान रखना कि इनके बीजाणुओं में कौन सी सेल होती है? बीजाणु, बीजाणु मात्र कोशिका, बीजाणु मात्र कोशिका। तो इसकी पत्तियों पे पाए जाते हैं बीजांड, जिसमें क्या पाई जाती है? जिसमें बीजाणु मात्र कोशिका स्थित होती है। ठीक है, यही बीजाणु मात्र कोशिका क्या करती है? आगे जाके टूटती है और क्या बनाती है? युग्मनज का निर्माण करती है। ठीक है, चलिए भैया, अब देखो टेरिडोफाइटा के हम क्या पढ़ेंगे? प्रकार पढ़ेंगे। हाँ, इसका कारण यह है, वही है कि इसमें संवहनी ऊतक तो है लेकिन इतने मैच्योर वो भी नहीं है। ठीक है, चलो अब देखते हैं इनके वर्ग कौन कौन से हैं।
Pteridophyta. इसमें पहला क्या है? सिलोप, सिलोप्सीडा। Pteridophyta में पहला वर्ग क्या आ जाएगा? सिलोप्सीडा। ठीक है, Pteridophyta का पहला वर्ग क्या है हमारे पास? सिलोप्सीडा। ये सबसे प्राचीन Pteridophyta है और सबसे पहले इनमें ही संवहन, संवहन ऊतक आया था। ठीक है, हाँ, तो ध्यान रखना, इसी के अंतर्गत एक आता है सिलोटम। सिलोटम को हम बोलते हैं जीवित जीवाश्म, जीवित जीवाश्म। ठीक है, ये क्या हो गए हैं? सबसे प्राचीन है, सबसे प्राचीन है और इनके अंदर संवहन, संवहन ऊतक सबसे पहले आए थे, सबसे पहले आए थे। तो सिलोप्सिडा में संवहन ऊतक क्या आए थे? सबसे पहले आए थे, ये सबसे प्राचीन है। ठीक है, फिर होता है लोइकोप्सिडा। ठीक है, लोइकोप्सिडा जिसे हम बोलते हैं सिलेजिनेलिया। ठीक है, तो इसमें क्या आ जाएगा? दूसरा वर्ग कौन सा है? हाँ देखो, इसका जो सेकंड वर्ग है वो सेकंड वर्ग में आता है सिलेजिनेलिया। और सिलेजिनेलिया की यदि हम बात करें, इसका वर्ग कौन सा है तो क्या हो जाएगा? लाइकोप्सिडा। ठीक है, लाइकोप्सिडा क्या हो जाएगा? लाइकोप्सिडा, लाइकोप्सिडा। और इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? सिलेजिनेलिया। ठीक है, यह क्या हो जाएगा? एक क्लब के नाम से भी आता है, क्लब के नाम से आता है Pteridophyta. ठीक है, तो ये जो है आपका Pteridophyta, इसे आप क्या बोलोगे? क्लब मोस भी बोलते हैं। तो ध्यान रखना, मोस सुन के ब्रायो में मत लगाया ना, यहाँ आएगा club moss, full name club moss. ठीक है, तो ये वर्ग बता रही हूं मैं आपको, Pteridophyta तो एक पूरा क्या है आपका, एक बड़ा संघ है, उस संघ के अंदर जो हम वर्ग पढ़ते हैं वो ये होते हैं। ठीक है, क्यों भैया, इसमें क्या खासियत है? इनकी खासियत ये है कि इनकी जो पत्तियां हैं, है ना, वो इस प्रकार से क्या करती हैं, ऐसे कोन के रूप में होती हैं, कोन, कोन लाइक स्ट्रक्चर ऐसे। तो ये किसमें आते हैं? ठीक है, तो ये आते हैं सेकंड वर्ग के अंतर्गत जो मैंने वहां पे लिखा है। थर्ड क्या आ जाएगा? स्फिनोप्सीडा, स्फिनोप्सीडा। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्ड आ जाएगा स्फिनोप्सीडा, स्फिनोप्सीडा। स्फिनोप्सीडा क्या है? स्फिनोप्सीडा भी वर्ग है किसका? Pteridophyta के अंतर्गत आता है। इसे हम घोड़े की पूंछ भी बोलते हैं। ठीक है, हाँ, जैसे ध्यान रखना इक्विसिटम, इक्विसीटम, ठीक है। इसकी क्या पाया जाता है, इसकी पर्ण की, पर्ण में क्या पाई जाती है, सिलिका, ठीक है। और इसी के कारण क्या लगती है, जंगल में, जंगल में क्या लगती है, आग। तो जंगल में आग लगती है, उसका जनरल कारण क्या होता है, इक्विसीटम होता है, क्योंकि सिलिका आपस में रगड़ खाती है हवा चलने पे और उससे क्या होती है, चिंगारी बनती है सिलिका से, ठीक है। हाँ, तो ध्यान रखना कि जो पर्ण होते हैं इसके, उसमें सिलिका पाई जाती है टेरिडोफाइटा में, जिनके रगड़ खाने से जंगल में क्या लग जाती है, आग लग जाती है। और इसे हम घोड़े की पूंछ भी बोलते हैं, मतलब कि हॉर्स टेल के नाम से भी हम इसे जानते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, स्फिनो जो है आपका वो क्या हो जाएगा आपका हॉर्स टेल के नाम से आप उसे जानोगे। फिर हो जाएगा आपका टेरोप्सिडा, ठीक है, क्या हो जाएगा, टेरोप्सिडा। एक आखिरी वर्ग क्या है आपका, टेरोप्सिडा। टेरोप्सिडा, टेरोप्सिडा में क्या आता है आपके, फर्न आते हैं। और अभी जो है ज्यादातर, ज्यादातर टेरिडोफाइटा इसी वर्ग में है, टेरिडोफाइटा इसी वर्ग में, ठीक है। तो ये मैंने आपको वर्ग भी पढ़ा दिए इसके। चलो, मैंने कहा टेरिडोफाइटा जो है उसके वर्ग है कुछ, ये तो संघ है एक बड़ा टेरिडोफाइटा, इसके अंदर जो वर्ग बने हुए हैं, जैसे कि आपका क्या हो जाएगा, राज्य, राज्य में जिले, तो राज्य राज्य में जिले, जैसे कि सिलोप्सिडा, सिलोप्सिडा सबसे पुराने टेरिडोफाइटा है, सबसे पहले संवहनी ऊतक ही इसके अंतर्गत आए थे, ठीक है। पर लेकिन ये प्राचीन है, जिसमें आ जाएगा सिलोटम जीवित जीवाश्म बोलते हैं हम, टेरिडोफाइटा में आता है। उसके बाद आएगा आपका स्फिनोप्सिडा, स्फिनोप्सिडा जो होता है इक्विसिटम इसमें आता है, और इक्विसिटम के कारण ही जंगलों में आग लगती है, क्योंकि इसके पर्ण में सिलिका पाई जाती है, रगड़ से चिंगारी उत्पन्न होती है, ठीक है। फिर आ जाएगा आपका लाइकोप्सिडा, लाइकोप्सिडा जो है उसका एग्जाम्पल है सिलेजिनेलिया और क्लब मॉस, ठीक है, ये किसमें आते हैं, टेरिडोफाइटा में। और एक आएगा आपका टेरि-, टेरिडोप्सिडा जो है आपका, वो उसमें फर्न आएंगे, ठीक है, जैसे कि आप सुनते हो ना एजोला, एजोला खाद के रूप में यूज करते हैं, जो जानवर दूध देते हैं उनके चारे के रूप में यूज करते हैं, ये वो है। और ज्यादातर जो टेरिप्सो, अ, टेरिडोफाइटा है वो इसी के अंतर्गत रखे गए हैं, अभी जो देखने को हमें मिलते हैं। ये चार वर्ग हुए। टेरिडोफाइटा को हम क्या बोलते हैं, टेरिडोलॉजी बोलते हैं इसके अध्ययन को, टेरिडोफाइटा को, ठीक है। और ये ऐसे प्रथम स्थलीय पादप हैं जिनमें क्या पाया गया था, संवहनी ऊतक, और ये वास्तविक स्थलीय पादप के रूप में देखने को मिले। इनमें फूल नहीं पाए जाते, ना ही इनमें बीज होते हैं।
इनका जो शरीर होता है उनके अंदर पहले से ही बीजाणु होते हैं। बीजाणु के अंदर आपके गुणसूत्र जो होते हैं वो डबल होते हैं, वो टूटकर युग्मक बनाते हैं, फिर उस युग्मक से वापस से क्या बनता है, एक बीजाणु वाला पौधा बनता है, ठीक है। बाकी मैंने आपको सारे प्रजनन बता दिए हैं, एक बार वापस से आप इस वीडियो को देखना, नोट्स बनाना, सुनना, समझना, आपको ये बहुत सारी मैंने आपको इंफॉर्मेशन दी है, ठीक है। हाँ चलिए, तो ये वाला अपना जो है ये वाला संघ कंप्लीट हुआ, मतलब जो जो इसमें आता था मैंने सब बता दिया। सेकंड थिंग ये है कि कल हम पढ़ेंगे जिम्नोस्पर्म के बारे में और एंजियोस्पर्म के बारे में, ठीक है। तो कल अपना पादप जगत लगभग कंप्लीट हो जाएगा। और ध्यान रखना संडे को एक मैराथन क्लास है चार बजे, वो है तो ऐसा जरूरी नहीं है कि वो mahila supervisor वाली पढ़े, आप लोग भी चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो, पढ़ सकते हो, ठीक है। तो लिंक उसकी शेयर कर देना, मैंने उस पर डाल दी, उसको यूट्यूब पे उसकी स्ट्रीमिंग डली है, तो जो भी हो, भले कोई भी लड़की हो, लड़की को भी अगर समझना है पढ़ना है तो वो भी पढ़ सकती है, जरूरी नहीं है कि वो किसी एग्जाम की तैयारी कर रही हो, ठीक है। जनरल इन्फॉर्मेशन रहेगी उसके अंदर, प्रसव के प्रकार क्या होते हैं, सब कुछ, एपिसिटॉमी वगैरह मैं आपको थ्योरी में पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो पूरा जो एक बच्चे के बनने से लेके डिलीवरी तक का जो पूरा प्रोसेस रहेगा वो हम उस उसमें देखेंगे, मैराथन क्लास रहेगी, ठीक है। तो अपनी जितनी भी फ्रेंड्स वगैरह है आप उनको भी वो लिंक शेयर कर सकते हो। चलिए फिर मिलते हैं आ, कल नेक्स्ट क्लास में। एक बार इस वीडियो को आराम से देखना, वापस से आपके बहुत प्यारे नोट्स बनने वाले हैं, आप नोट्स बनाना, आपके बहुत अच्छे नोट्स बनेंगे, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।